नमस्कार, मैं राहुल तिवारी और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. मैं हाजिर हूं आपके सामने अपनी खास रिपोर्ट लेकर। चंडीगढ़ और इसके आसपास के इलाकों में होली का त्योहार एक तरफ खुशियां लेकर आया तो दूसरी तरफ शाम होते ही कई घरों में मातम के बादल छा गए। 2020 की होली बड़ी गंभीर घटनाओं से भरी रही। जीरकपुर शिमला हाईवे पे अज्ञात कार की टक्कर से एक व्यक्ति की मौत हो गई। जीरकपुर ढकोली में सिटी हाट के सामने फ्लाईओवर पर एक अज्ञात वाहन ने रात आठ बजे पैदल जा रहे व्यक्ति को टक्कर मारी। टक्कर इतनी जोरदार थी कि व्यक्ति की तुरंत ही मौत हो गई। हरियाणा मामूली कहासुनी हुई और शराब के ठेकेदार को मार दी गई गोली। हरियाणा प्रदेश के जींद में मामूली कहासुनी के चलते एक शराब के ठेकेदार को गोली मारकर हत्या कर दी गई। शराब ठेकेदार की पहचान बीबीपुर गांव के सुखबीर उर्फ सोनू के रूप में हुई है। हत्या या आत्महत्या, मोहाली में ग्यारहवीं कक्षा के छात्र हरमनप्रीत सिंह की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत। पंजाब सरकार के मोहाली मेरिटोरियस स्कूल में ग्यारहवीं कक्षा के छात्र हरमनप्रीत सिंह की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई है। स्कूल प्रशासन जहां इसे आत्महत्या बता रहे हैं, वहीं माता-पिता का आरोप है कि उसके बच्चे की हत्या की गई है। जीरकपुर कार का संतुलन बिगड़ने से एक की मौत, एक घायल। ब्रीजा कार का संतुलन बिगड़ने से खंबे से टकराई कार। कार में दो व्यक्ति मौजूद थे, दलजीत सिंह कंबोज और दर्शन सिंह। मौके पर दलजीत सिंह, जिसकी उम्र चौंतीस साल है, उसकी मौके पर ही मौत हो गई, जो जीरकपुर के पटियाला रोड के दशमेश कॉलोनी का रहने वाला था। चंडीगढ़ में दिखा पिटबुल कुत्ते का आतंक, पंजाब की लड़की को बनाया शिकार। बीते मंगलवार को शहर के सेक्टर तीस में पिटबुल के आतंक का ताजा मामला सामने आया है, जहां पंजाब की एक लड़की को पिटबुल ने अपना शिकार बनाया। वो तो गनीमत रही कि समय पर लड़की को कुत्ते से छुड़वा लिया गया। लड़की का इलाज सेक्टर सोलह के अस्पताल में चल रहा है। घायल लड़की की पहचान पच्चीस साल की लवली के रूप में हुई है। मैं लेता हूं इजाजत आपसे और ऐसी ही खबरों के लिए बने रहिएगा Arth Parkash TV के साथ।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।